तो Hello friends, स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल बीइंग pharmacist में। तो आज हम पढ़ने वाले hexose monophosphate shunt pathway, जिसको hmp shunt pathway shortcut में हो गया। तो फ्रेंड्स, हम इससे पहले ख़त्म कर चुके हैं Glycolysis cycle और Citric acid cycle. अगर आप ये वीडियो या ये लेक्चर नहीं देखा है तो इसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रख दूंगा, वहाँ से आप देख सकते हैं। तो आज हम समझते हैं hmp shunt and its significance, इसका shunt का पाथवे जिसको हम रिएक्शंस बोलते हैं और इसका significance. तो चलो फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तो friends, hmp shunt pathway का एक नाम नहीं है, इसका बहुत अलग-अलग नाम है। अगर एग्जाम में अलग-अलग नाम से आता है तो आपको यही लिखना है। अब किस तरीके से कौन से नाम से आता है तो आपको hmp shunt pathway लिखना है। देखिए जैसे कि hexose monophosphate shunt pathway, इसका तो वही नाम हो गया। दूसरा इसका नाम क्या है कि फोस्फोग्लूकोनेट पाथवे, इसका और दूसरा नाम क्या है डायरेक्ट ऑक्सीडेटिव पाथवे, और दूसरा Pentose phosphate pathway और वारबर्ग लिपमैन डिकेंस पाथवे। इसका अलग-अलग नाम है। जैसे कि देखिए कितना नाम हो गया, एक नाम, दो, तीन, चार, पाँच नाम है इसका। तो इसमें से कोई भी नाम से अगर hmp shunt pathway पूछता है एग्जाम में तो आपको यही चीज़ लिखना है। तो फ्रेंड सबसे पहले आप देखिए हम पढ़ क्या रहे थे, कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म, यानी कि कार्बोहाइड्रेट को हमें मेटाबोलाइज करना है और उसके बाद हमें एनर्जी बॉडी में रिलीज होगा और उसको यूटिलाइज करना है एनर्जी को। तो सबसे पहले हम पढ़े थे Glycolysis और Citric acid cycle. इसमें क्या हो रहा था कि जो Glycolysis cycle है इसमें क्या हो रहा था, देखिए ग्लूकोज जो है पायरुवेट में कन्वर्ट हो रहा था, यानी कि ग्लूकोज किस में कन्वर्ट हो रहा था, पायरुवेट, और उस दौरान हमें एटीपी मिल रहा था, energy ATP as a source of energy मिल रहा था हमें, ठीक है। अब जो Citric acid cycle था, Citric acid cycle में जो ये यहाँ पर पायरुवेट बना था, ये पायरुवेट जो है ये Citric acid cycle में इंटर करता था। यहाँ पर देखिए इंटर किया है और उसके बाद हमें ये रिएक्शंस मेटाबॉलिक पाथवे हो रहा था। उसके बाद F A D H two, G T P, A T P, N A D H, ये एन ए डी एच सब रिलीज हो रहा था, जो कि एनर्जी सोर्स ऑफ काम करता है, वो क्या है एटीपी। यानी कि इन Glycolysis और ये Citric acid cycle, ये Glycolysis और ये Citric acid cycle में क्या हो रहा था कि ग्लूकोज का मेटाबॉलिज्म हो रहा था, ग्लूकोज का मेटाबॉलिज्म हो रहा था। तो hmp shunt pathway में भी क्या होता है, ग्लूकोज का मेटाबॉलिज्म होता है। तो यानी कि हमारे बॉडी में पहले से ही Glycolysis और Krebs cycle से मेटाबॉलिज्म ग्लूकोज का हो ही रहा है, तो ये क्यों ज़रूरी है? तो देखिए ये जो है अगर हमारे बॉडी में Glycolysis या Krebs cycle काम नहीं करता है कि किसी भी कारणवश उसका जो एंजाइम है वो हमारे बॉडी में सिंथेसाइज नहीं हो रहा है या कुछ उसका डिफेक्ट हो रहा है, हमारे बॉडी में Glycolysis और Krebs cycle नहीं होता है, तो उस दौरान हमारे जो बॉडी में होता है वो hmp shunt pathway होता है एज ए अल्टरनेटिव या सेकेंडरी पाथवे, सेकेंडरी दूसरा, दूसरा स्थान पे ये काम करेगा। अगर ये Glycolysis और Krebs cycle नहीं होता है तो वहाँ पर hmp shunt pathway होगा।
अब इस, इस जो पाथवे, इसका मेन खासियत क्या है, इसका जो एंजाइम है ये किसी और, जैसे कि सेकेंड में हो रहा था टीसीए साइकिल, यानी कि क्रेब साइकिल के एंजाइम जो है उस पर डिपेंड नहीं करता है। तो देखिए इसका फ़ायदा क्या है, अगर इसका एंजाइम टीसीए साइकिल पे डिपेंड नहीं करेगा और वो टीसीए साइकिल का एंजाइम हमारे बॉडी में नहीं बन रहा है, तो ये H M P shunt pathway अपना एंजाइम यूज करके, अपना एंजाइम यूज करके ग्लाइको ग्लूकोज को मेटाबोलाइज करेगा, हमें एनर्जी देने का काम करेगा। तो इतना आपको समझ में आ गया होगा। अब देखते हैं हम इसका लोकेशन। तो ये होता कहाँ है, ये होता है साइटोसोल। जो हमारा सेल होता है, सेल में माइटोकॉन्ड्रिया, न्यूक्लियस, क्या क्या और भी बहुत सारे रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम ये सब होता है, जिसमें से जो साइटोसोल है, साइटोसोल में हमारा H M P shunt pathway होता है। अब इधर क्या है, मेन जो टिश्यू है, जैसे कि लीवर हो गया, एडिपोज टिश्यू हो गया, adrenal gland, erythrocyte, testis and lactating mammary glands और highly active are highly active in H M P shunt. देखिए ये जो टिश्यू सब हो गया, ये एड्रिनल ग्लैंड, ये सब जो है H M P shunt pathway के दौरान ज़्यादा एक्टिव हो जाता है, यानी कि H M P shunt pathway में करने में मदद करता है ये सारे ग्लैंड सब, ये सारे टिश्यू सब। अब जो रिएक्शंस है, इस जिसको हम पाथवे बोलते हैं, ये दो टाइप्स का होता है। इसमें दो फेज में ये जो पूरा H M P shunt pathway जो होता है कंप्लीट। पहला जो है ऑक्सीडेटिव और दूसरा नॉन ऑक्सीडेटिव। तो फ्रेंड्स ये हो गया इसका रिएक्शंस ऑक्सीडेटिव और नॉन ऑक्सीडेटिव फेज का। देखिए तो जो इसका जो रिएक्शन है हम क्या करेंगे, एक चार्ट से समझने की कोशिश करेंगे और अच्छा बेहतर रहेगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हम कुछ इंडिकेशन देख लेते हैं, जैसे कि ये जो रेड कलर का सिक्स डिनोट किया गया है, ये रेड कलर का जो सिक्स है ये क्या डिनोट करता है कि नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स, कितना मॉलिक्यूल्स, यानी कि six molecule of glucose six phosphate है, six molecule of six phosphogluconolactone है, यानी कि कितना मॉलिक्यूल्स ये कंपाउंड है वो डिनोट करता है। और ये जो ब्लू कलर के ये सिक्स सी डिनोट कर रहा है, ये, ये डिनोट कर रहा है कि ये कितना कार्बन से बना हुआ है, यानी कि सिक्स कार्बन से बना हुआ मॉलिक्यूल है, ये भी जो है सिक्स कार्बन से बना हुआ मॉलिक्यूल है। तो अब फ्रेंड्स यहाँ पर क्या होगा, H M P shunt pathway में six molecules of glucose six phosphate enter करेगा, यानी कि ये जो ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट है उसका सिक्स मॉलिक्यूल इंटर करेगा और उसके बाद बाकी रिएक्शंस होगा और वहाँ पर बनाएगा एन ए डी पी एच, जो कि एक एनर्जेटिक मॉलिक्यूल है, जो कि ए टी पी में कन्वर्ट होकर हमें एनर्जी देने का काम करता है। तो देखिए यहाँ पर जो क्या होगा, ये जो नाम, ये जो स्ट्रक्चर है इसी के नाम के रिलेटेड यहाँ पर जो एंजाइम होगा वो इसी के नाम से रिलेटेड एंजाइम होगा। यानी कि देखिए glucose six phosphate dehydrogenase, glucose six phosphate ये पूरा आ गया, उसके बाद डिहाइड्रोजनेज हम यहाँ पर थोड़ा सा इसमें ऐड करते हैं। तो इस दौरान क्या होगा, एन ए डी पी यानी कि six N A D P use होके six N A D P H plus six H plus में कन्वर्ट होगा और बना देगा six phosphogluconolactone, six phosphogluconolactone ये बना देगा। तो देखिए ये जो सिक्स कार्बन का था ये भी सिक्स कार्बन का मॉलिक्यूल में कन्वर्ट हो जाएगा। उसके बाद ये जो बना था इसको हम सिक्स मॉलिक्यूल सिक्स मॉलिक्यूल ही है, ठीक है, यहाँ पर सिक्स कार्बन है, यहाँ पर सिक्स कार्बन है। अब यहाँ पर क्या होगा, इसको हम हाइड्रोलाइज करेंगे, यानी कि पानी ऐड करेंगे और एंजाइम यूज करेंगे ग्लूकोनोलैक्टोन हाइड्रोलेज, ग्लूकोनोलैक्टोन हाइड्रोलेज। देखिए ये नाम से ही रिलेटेड क्या है, एंजाइम है। और यहाँ पर बना के देगा सिक्स फॉस्फोग्लूकोनो, सिक्स फॉस्फोग्लूकोनेट। क्या बना के देगा? Six phosphogluconate. अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जो सिक्स फॉस्फोग्लूकोनेट था, यहाँ पर क्या होगा, एंजाइम यूज होगा फॉस्फोग्लूकोनेट डिहाइड्रोजन। फॉस्फोग्लूकोनेट यहाँ पर देखिए नाम से ही फॉस्फोग्लूकोनेट डिहाइड्रोजिनेज यहाँ पर हम यूज किए, और ये बना के देगा राइबुलोज फाइव फॉस्फेट जो कि फाइव कार्बन है। देखिए यहाँ पर जो है था ये सिक्स कार्बन का मॉलिक्यूल था, सिक्स कार्बन कहाँ पर कन्वर्ट होगा, फाइव कार्बन में, और उस दौरान कार्बन डाइऑक्साइड भी निकल जाएगा और N A D P, N A D P H में कन्वर्ट हो जाएगा। अब यहाँ पर क्या होगा फ्रेंड्स, देखिए ये जो स्ट्रक्चर है, इस स्ट्रक्चर के रिलेटेड दो एंजाइम काम, काम करेगा। इसी पे एक ही स्ट्रक्चर पे ये जो कंपाउंड हमें बना है, इसी स्ट्रक्चर पे हमें अलग-अलग दो एंजाइम काम करेगा। एक एंजाइम हो गया राइबुलोज फाइव फॉस्फेट एपिमेरेज। देखिए राइबुलोज फाइव फॉस्फेट के नाम से ही ribulose five phosphate, ribulose five phosphate, यहाँ पर आके एपिमेरेज, यहाँ पर केटो आइसोमेरेज, ये दो एंजाइम अलग-अलग काम करेगा। और ये एंजाइम जो यहाँ से एक बनाएगा जाइलुलोज फाइव फॉस्फेट, एक बनाएगा जाइलुलोज फाइव फॉस्फेट, एक बनाएगा राइबोज फाइव फॉस्फेट। ये दोनों जो कंपाउंड है फाइव कार्बन फाइव कार्बन का है। देखिए जो राइबुलोज फाइव फॉस्फेट था वो भी फाइव कार्बन का मॉलिक्यूल था, ये भी फाइव कार्बन का मॉलिक्यूल बनाएगा। अब यहाँ पर जो सिक्स मॉलिक्यूल जो था वो अलग-अलग में कन्वर्ट हो जाएगा। यहाँ पर जो है दो मॉलिक्यूल बनाएगा और यहाँ पर दो प्लस दो यानी कि टू प्लस टू मॉलिक्यूल बनाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर जो है एंजाइम यूज होता है ट्रांसकेटोलेज। ये ट्रांसकेटोलेज जो था ये क्या करेगा, ये जो जाइलुलोज फाइव फॉस्फेट जो पाँच कार्बन का मॉलिक्यूल्स था उसमें से दो कार्बन जो है, दो कार्बन यहाँ से उठा के यहाँ पर ऐड कर देगा। राइबोज फाइव फॉस्फेट में पाँच कार्बन था, ठीक है। अब यहाँ पर जो एंजाइम है ट्रांसकेटोलेज, ये क्या करेगा, यहाँ पर पाँच कार्बन का जो मॉलिक्यूल है ना वहाँ पर क्या करेगा, दो कार्बन को उठा के ये पाँच कार्बन में अटैच कर देगा। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा सात, और ये कितना हो जाएगा तीन। तो ये जो सात का जो मॉलिक्यूल्स है यहाँ पर देखिए सेडोहेप्टुलोज बन जाएगा। सेवन कार्बन का क्या बन जाएगा सेडोहेप्टुलोज। यहाँ पर कितना रह गया था तीन कार्बन, तो तीन कार्बन ये क्या ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट में टूट जाएगा। देखिए इसको ऐसे सम-, समझिए, देखिए जो जाइलुलोज फाइव फॉस्फेट जो था, जाइलुलोज फाइव फॉस्फेट वो पाँच कार्बन का होता है और राइबोज फाइव फॉस्फेट वो भी पाँच कार्बन का होता है। अब यहाँ पर क्या होता है, ये जो एंजाइम है ट्रांसकेटोलेज, ये थियामिन पायरोफॉस्फेट यानी कि टीपीपी के प्रेजेंस में क्या करेगा, यहाँ से क्या कर, यहाँ से क्या करेगा, यहाँ से देखिए दो, दो कार्बन का जो मॉलिक्यूल्स है, टू कार्बन का मॉलिक्यूल्स यहाँ पर अटैच कर देगा। यहाँ पर अटैच कर देगा तो ये पाँच कार्बन पहले से है, ये दो कार्बन आ जाएगा, तो यानी कि कितना सेवन कार्बन का मॉलिक्यूल हो जाएगा। अब ये सेवन कार्बन का मॉलिक्यूल यहाँ पर बनेगा सेडोहेप्टुलोज सेवन फॉस्फेट। और यहाँ पर कितना रह गया, देखिए हम दो तो इसमें से कर लिए, माइनस टू तो हम कर लिए, यहाँ पर कितना रह गया तीन, तो ये तीन कार्बन का मॉलिक्यूल्स यहाँ पर बन जाएगा ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट यहाँ पर बन जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद जो है देखिए, इसके बाद जो क्या होता है यहाँ पर सेम ही इसी तरीके से क्या होता है, ट्रांसअल्डोलेज क्या करेगा, यहाँ पर तीन कार्बन यहाँ से सेडोहेप्टुलोज से लेगा और तीन कार्बन इस पे अटैच कर देगा, ग्लिसरल्डिहाइड पे लेके जाके अटैच कर देगा, चिपका देगा। तो ये तीन यहाँ से आगे गया इसमें और तीन इसको पहले से ही कितना हो जाएगा छः, छः कार्बन का कितना बनाएगा ये फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट, छः मॉलिक्यूल का, ये छः कार्बन का जो फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट होता, होता है वो बनाएगा यहाँ पर। और इतना पर हम तीन तो ले लिए थे, यहाँ पर कितना रह गया चार रह गया, तो ये चार आ जाएगा यहाँ पर इराइथ्रोज फोर फॉस्फेट के फॉर्म में।
भी ऐसे समझिए फ्रेंड्स, इसको भी ऐसे समझिए। देखिए यहाँ पर जो ट्रांस अल्डोलेज जो है, ट्रांस अल्डोलेज क्या करेगा, यहाँ से लेगा माइनस तीन लेगा, तीन कार्बन लेगा, ठीक है, यहाँ पर तीन कार्बन लेगा जिसमें हम इसमें से घटा देते हैं। ये तीन कार्बन इस कार्बन पे जाएगा, कितना हो जाएगा, तीन कार्बन प्लस तीन कार्बन, कितना हो गया, छः कार्बन, और ये छः कार्बन का मॉलिक्यूल बनाएगा फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट। अब इस पे तो हम तीन ले लिए, यहाँ पर कितना रह जाएगा, चार। अब चार कार्बन का मॉलिक्यूल क्या होता है, इराइथ्रोज फोर फॉस्फेट, यहाँ पर क्या दे देगा, इराइथ्रोज फोर फॉस्फेट। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर समझने वाला बात क्या है, देखिए ये जो जाइलोलोज फाइव फॉस्फेट पहले बना था और ये इरेथ्रोज फोर फॉस्फेट जो अभी लास्ट में बना है, ये दोनों आके अटैच होगा, ये दोनों मिलके होगा। यहाँ पर एंजाइम यूज करेगा ट्रांसकीटोलेज। ये ट्रांसकीटोलेज क्या करेगा, ये जो पाँच कार्बन का जो जाइलोलोज फाइव फॉस्फेट है, ये पाँच कार्बन का जाइलोलोज फॉस्फेट से दो कार्बन यहाँ से लेके यहाँ पर चिपका देगा, यानी कि इरेथ्रोज फोर फॉस्फेट में आके अटैच कर देगा। यहाँ से दो कार्बन लेके इसको दे देगा तो ये कितना बन जाएगा, चार कार्बन पहले से, तो ये कितना बन जाएगा, छः कार्बन, और ये छः कार्बन यहाँ पर निकल जाएगा फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट के फॉर्म में। अब यहाँ पर हमने दो यूज कर लिए तो यहाँ पर कितना रह जाएगा, तीन, तो तीन मॉलिक्यूल जो है यहाँ पर ऐसे करके आके यहाँ पर ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट के फॉर्म में तीन कार्बन यहाँ पर निकल जाएगा। ठीक है, जो पहले जो ये स्टेप सब हुआ था, ये ट्रांसकीटोलेज ट्रांसअल्डोलेज यहाँ पर जो हुआ था, इस तरीके से जो हमने आपको अभी समझा है, इसी तरीके से यहाँ पर भी वही काम होता है। आपको ये समझ में आ गया होगा। अब ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट जो है, glyceraldehyde three phosphate three carbon का, ये एक और रिवर्स Glycolysis होगा। यहाँ पर क्या होता है, रिवर्स, रिवर्स Glycolysis होता है, रिवर्स Glycolysis होता है, और उस दौरान क्या बनाता है, fructose six phosphate, glyceraldehyde three phosphate से फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट बनाता है। तो देखिए फ्रेंड्स, जो यहाँ पर फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट बना है, यहाँ पर कितना मॉलिक्यूल बना है, वन मॉलिक्यूल। यहाँ पर देखिए वन मॉलिक्यूल, यहाँ पर कितना बना है, टू मॉलिक्यूल, और यहाँ पर कितना बना है, टू मॉलिक्यूल, यानी कि दो ये, दो ये, चार और ये पाँच, पाँच फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट जो है बाद में कन्वर्ट होकर बनता है ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट, यानी कि पाँच मॉलिक्यूल ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट में बनता है। तो देखिए यहाँ पर लास्ट और लास्ट में फिर से पाँच ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट जो है, पाँच मॉलिक्यूल जो बना है वो फिर से रिवर्स होगा और फिर से ये H M P shunt pathway पूरा होगा, फिर से, अ, शुरू हो जाएगा। Glucose five, glucose six phosphate से फिर से ये H M P shunt pathway शुरू हो जाएगा। तो देखिए हम फ्रेंड्स यहाँ पर जो यूज किए थे six glucose six phosphate, glucose six phosphate जो है छः मॉलिक्यूल हम यूज किए थे, लास्ट में हमें जो बन के आता है वो पाँच मॉलिक्यूल का ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट बन के आता है, यानी कि एक, अ, मॉलिक्यूल जो है ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट का यूटिलाइज होता है और उस दौरान हमें एन ए डी पी एच का फॉर्म में हमें एनर्जी देखने को मिलता है। देखिए N A D P H, N A D P H के फॉर्म में हमें एनर्जी देने, अ, देखने को मिलता है। तो ये स्ट्रक्चर आपको समझ में आ गया होगा। तो अब हम इसमें क्या देखते हैं कि इसका हम देखते हैं significance, इंपॉर्टेंस क्या है इसका।
यहाँ पर देखिए जो है hmp shunt and its significance. तो अब हम इसमें क्या देखेंगे, इसका significance क्या है, इंपॉर्टेंस क्या है। तो फ्रेंड्स इसका, इसका हम एक ओवरऑल रिएक्शन देख लेते हैं। देखिए ओवरऑल रिएक्शन में हम यहाँ पर क्या यूज़ किए थे, six molecule of glucose six phosphate use किए थे, ठीक है, सिक्स मॉलिक्यूल। बारह एन ए डी पी हम यहाँ पर यूज़ किए थे। देखिए एक एन ए, छः एन ए डी पी यहाँ पर और छः एन ए डी पी यहाँ पर, कितना हुआ, बारह एन ए डी पी हो गया। उसके बाद हम यहाँ पर छः वाटर यूज़ किए थे। देखिए ये जो वाटर है छः मॉलिक्यूल यहाँ पर यूज़ किए थे, दिए थे इस रिएक्शन को होने के लिए। उसके बाद जो हमें बन के आया लास्ट में पाँच ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट, यहाँ जो हमें बन के आया जो पाँच मॉलिक्यूल किसके बन के आया, ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट का, और बारह एन ए डी पी एच। देखिए एन ए डी पी एच जो है ये सिक्स यहाँ पर बना था और सिक्स यहाँ पर बना था, यानी कि टोटल कितना बारह एन ए डी पी एच बना। और उसके बाद कार्बन डाइऑक्साइड सिक्स मॉलिक्यूल निकला, यहाँ पर देखिए कार्बन डाइऑक्साइड सिक्स मॉलिक्यूल निकला और हाइड्रोजन भी बारह, यानी कि छः हाइड्रोजन यहाँ पर और छः हाइड्रोजन यहाँ पर, यानी कि बारह हाइड्रोजन यहाँ पर निकल के आया। तो ये हो गया इसका ओवरऑल रिएक्शन। अब जो significance है यहाँ पर देखिए, अब फ्रेंड्स जो hmp shunt pathway जो हो रहा था वहाँ पर क्या बना था, एन ए डी पी एच। देखिए एन ए डी पी एच हो गया, एन ए डी पी एच हो गया, ये एन ए डी पी एच बना। उसके साथ साथ पाँच कार्बन का मॉलिक्यूल बना था राइबो, राइबुलोज फाइव फॉस्फेट, और इसी से पूरा रिएक्शन हुआ है, यानी कि उसके बाद हुआ xylose five phosphate, ribose five phosphate, और उसके बाद सारा हुआ है, यानी कि यहाँ पर एन ए डी पी एच और पेंटोजेस बन रहा था, तो इसी पेंटोजेस से पूरा होता है। तो हम इसमें इंपोर्टेंस क्या देंगे, पेंटोजेस और, अ, एन ए डी पी एच का, क्योंकि यही चीज़ तो बन रहा था, ये चीज़ बन रहा है तो हम उसका ही तो इंपॉर्टेंस देखेंगे। माने कि आपको ये जो पेन है आपका बोलेगा इस पेन का इम्पोर्टेंस बनाओ बताओ, तो आप क्या बताएंगे कि ये अच्छे से लिख रहा है, ये स्मूथ लिखता है, फास्ट लिखता है, और साथ साथ इसका जो स्ट्रक्चर है बाहर का, जो चीज़ से ये बना है, इसका भी तो इम्पोर्टेंस हम इसमें दे सकते हैं ना। बोलेंगे ये अट्रैक्टिव है, इसमें जो थोड़ा सा हमें देखने में क्लियर एंड कट लग रहा है। तो इसी दौरान जो इसमें जो बन रहा था वो पेंटोजेस और एन ए डी पी एच बन रहा था, तो हम इन दोनों का इंपोर्टेंस ही hmp shunt pathway का इंपोर्टेंस बोलेंगे, ठीक है। तो इसमें हम पेंटोजेस का इंपोर्टेंस देखते हैं। तो जो पेंटोजेस है और इसका जो डेरिवेटिव है ये बाकी और चीज़ों को बनाने में काम करता है, जैसे कि न्यूक्लिक एसिड में R N A D N A बनाने में काम करता है, न्यूक्लियोटाइड बनाने में काम करता है, जैसे कि A T P, F A D, N A D plus and coenzyme बनाने में काम करता है। इसका जो दूसरा इंपॉर्टेंस है देखिए जो एन ए डी पी एच है उसका देखते हैं। एन ए डी पी एच है ये रिक्वायर होता है synthesis of certain amino acid. दूसरा एमिनो एसिड जो है कुछ एमिनो एसिड बनाने में जो है एन ए डी पी एच काम करता है। तो एमिनो एसिड हमें बॉडी में होना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि ये भी एज ए एनर्जी सोर्स काम करता है, इसीलिए ये जो बनाता है वो एन ए डी पी एच, इसीलिए एन ए डी पी एच का ये एक खासियत है। N A D P H phagocytosis में काम करता है, यानी कि जो हमारे बॉडी में जो अदर फॉरेन पार्टिकल या माइक्रो ऑर्गेनिज्म होता है उसको इनगल्फ करने का काम करता है डब्ल्यू ए, डब्ल्यू बी सी, जो कि डब्ल्यू बी सी को मदद करता है एन ए डी पी एच। तीसरा देखिए जो हमारा जो आई का जो लेंस है उसका ट्रांसपेरेंसी मेंटेन करने के लिए high concentration of N A D P H require है, जो इसका एक क्या है इंपॉर्टेंस में आता है। अब अगला जो इंपॉर्टेंस है देखिए जो हमारे बॉडी में होता है microsomal cytochrome P, P four fifty system जो होता है, जो क्या करता है डिटॉक्सिफिकेशन करता है। देखिए कोई भी हम ड्रग लेते हैं, अगर वो टॉक्सिक ड्रग है तो उसको डिटॉक्स, डिटॉक्सीफाई करेगा और फॉरेन कंपाउंड्स को।
जो पी फोर फिफ्टी जो सिस्टम है हमारे जो बॉडी में ड्रग्स हो गया या फॉरेन कंपाउंड हो गया उसको डिटॉक्सीफाई करेगा और उस दौरान जो रिएक्शन होगा हाइड्रो हाइड्रोक्सिलेशन होता है, वो डिटॉक्सिफिकेशन जो होता है उस दौरान हाइड्रोक्सिलेशन होता है और वो एन ए डी पी एच को रिक्वायरमेंट में ही होता है। अगर ये नहीं होता तो वहाँ पर वो रिएक्शन हाइड्रोक्सिलेशन नहीं होगा और वो डिटॉक्सीफाई वो कंपाउंड नहीं होगा। तो इसीलिए यहाँ पर एक इंपॉर्टेंस ये भी है। अब एन ए डी पी एच जो है नेसेसरी होता है। देखिए हमारे बॉडी में जो होता है हीमोग्लोबिन होता है। अब हीमोग्लोबिन किस चीज़ से बना होता है? फेरस आयन से। फेरस आयन से ये जो है स्ट्रक्चर में आप देखिएगा फेरस आयन से बना होता है। अब इसको हमें रिड्यूस स्टेट में रखना होता है जहाँ पर N A D P H necessary है। देखिए ये रिड्यूस स्टेट में इसलिए क्योंकि देखिए ये फेरस है, टू प्लस है। अगर ये कन्वर्ट हो जाएगा ऑक्सीडाइज स्टेट में, देखिए ऑक्सीडाइज स्टेट में अगर हम यहाँ पर कन्वर्ट कर देंगे एफ ई थ्री प्लस, तो यहाँ पर क्या बन जाएगा? मिथीमोग्लोबिन, जो कि हमें रिक्वायरमेंट नहीं है, हमें तो रिक्वायरमेंट हीमोग्लोबिन। तो ये मेंटेन करने के लिए N A D P H requirement होता है, ठीक है। तो फ्रेंड्स हम ख़त्म कर चुके हैं अभी H M P shunt and its significance. इससे पहले हम Glycolysis और Citric acid cycle भी कंप्लीट कर चुके हैं। अगर इसका भी लिंक मैं इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा और इसका नेट्स आपको, इसका नोट्स आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा, वहाँ पर से आप आसानी से डाउनलोड कर लीजिएगा। अब मिलते हैं हम नेक्स्ट लेक्चर आने की ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट डिहाइड्रोजनेज डिफिशियंसी में। इसी के साथ अभी के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।